नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना चैनल indhinditech में। इस video में हम बात करने वाले हैं Kissht application, Kredit Bee और होम क्रेडिट के बारे में। अगर आप लोग इन तीनों में से किसी एक एप्लीकेशन से लोन लिए होंगे और उसका ईएमआई आप भर रहे होंगे तो आपको यह भी पता होगा कि छूट के लिए इनके तरफ से अभी तक आपको कोई भी अपडेट नहीं मिला होगा या नोटिफिकेशन नहीं मिला होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहां पर छूट के लिए अपडेट मिल चुका है, नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। इस वीडियो के अंत तक बने रहे, पूरा डिटेल में हम आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लोन पर मात्र 21 दिन का छूट के बारे में। आप लोगों को पता होगा कि सामान्यतः RBI की तरफ से यह सलाह दिया गया था बैंकों को या फिर माइक्रो फाइनेंस कंपनी को कि आप जो है तीन महीने का ईएमआई पर और क्रेडिट कार्ड पर छूट प्रदान कीजिए। मतलब जो लोन का ईएमआई कट रहे हैं उस पर कम से कम तीन महीने का छूट प्रदान कीजिए और इसका जो भी इंटरेस्ट बनता है वो आप लोगों से वसूल लीजिएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को यह भी पता होगा कि कुछ कंपनी के द्वारा, कुछ बैंकों के द्वारा यह लेट से अपडेट किया गया, जिसकी वजह से अगर आप लोग एक किस्त ईएमआई भर भी दिए हो या फिर उस पर पेनाल्टी वगैरह लग भी गया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आगे दो महीने का छूट आपको मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों Kissht application की तरफ से एक अपडेट किया गया है और इस अपडेट में आप लोगों को छूट नहीं मिला है, बल्कि यहां पर जो आप लोग ईएमआई पेमेंट कर रहे थे उनका जो पेमेंट डेट है वो एक्सटेंड कर दिया गया है। मतलब स्पष्ट रूप से मैं आपको बता दूं तो यदि आप Kissht application से लोन लिए हैं और उसका ईएमआई आप जिस टाइम से पेमेंट कर रहे हैं, जो आपका डेट है उस डेट पर अगर आप पेमेंट कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर उस पर आप छूट लेना चाहेंगे तो Kissht application की तरफ से मात्र 21 दिन का छूट दिया जाएगा, यानी कि 21 दिन बाद आपको यहां पर ईएमआई चुकाना ही पड़ेगा। अब यहां पर इससे यह पता चलता है कि RBI का जो सलाह था तीन महीने का, उसे यहां पर नहीं माना गया है, सिर्फ 21 दिन का छूट दिया जा रहा है। अब यहाँ पर इतना ही नहीं है, इस पर जो चार्ज इंटरेस्ट है वो भी आपसे वसूला जाएगा, जो यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा गया है। यहाँ पर लिखा गया है कि Kissht application पर जो भी आप रीपेमेंट कर रहे थे उसका 20% प्लस जीएसटी आपसे चार्ज किया जाएगा, जो कि वन टाइम के लिए चार्ज किया जाएगा। मतलब 21 दिन का आप यदि छूट प्राप्त करना चाहते हैं, एक्सटेंड करवाना चाहते हैं टाइम, तो इसके लिए आप जो रीपेमेंट कर रहे थे उसका 20% प्लस जीएसटी आपको चार्ज देना पड़ेगा, जो कि एक बार ही देना पड़ेगा। तो अगर आप इस तरह के टाइम एक्सटेंड करवाना चाहते हैं तो आप इनसे कांटेक्ट कीजिए या फिर ट्विटर पर जो है डायरेक्ट मैसेज कीजिए या फिर आप इनके ईमेल एड्रेस पर मैसेज कीजिए। जिस तरह से आप कॉन्टैक्ट करने को जानते हैं उस प्रकार से आप लोग कॉन्टैक्ट कीजिए। तो ये तो हो गई बात Kissht application के बारे में, जो हमने आपको बताया कि इस पर अभी तक तीन महीने की छूट की बात नहीं हुई है, बल्कि आपको 21 दिन का छूट दिया जा रहा है, 21 दिन टाइम एक्सटेंड किया जा रहा है।
अब बात कर लेते हैं Kredit Bee के बारे में। काफ़ी लोगों का कमेंट आया हुआ था कि Kredit Bee की तरफ से अभी तक कोई भी सुनवाई इस मामले में नहीं है। तो Kredit Bee ने ट्वीट कर यह बताया है कि इनका जो भी प्रोसेस है छूट प्राप्ति के लिए, जो भी प्रोसेस है ये आपस में अपना पॉलिसी के साथ कर रहे हैं, इनका जो भी टीम है वो आपस में विचार कर रही है। तो यहाँ पर उम्मीद यही लग रहा है कि कुछ दिनों में, एक दो या फिर दो चार दिनों में इनके तरफ से भी छूट वाला अपडेट कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं होम क्रेडिट के बारे में। दोस्तों होम क्रेडिट के तरफ से एक PDF जारी किया गया है जहां पर पूरी डिटेल के साथ बताया गया है कि अगर आप लोन ईएमआई को अभी पेमेंट करते हैं तो आपसे कोई भी चार्ज या फिर जो आपका चार्ज लग रहा है, जो ईएमआई लग रहा है वही आपसे लिया जाएगा। अगर आप यहां पर उस ईएमआई पर छूट प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा, जो होगा इंटरेस्ट रेट, यानी इंटरेस्ट रेट के अनुसार से इंटरेस्ट जो है आपको देना पड़ेगा। तो फिलहाल होम क्रेडिट की तरफ से एक PDF जारी किया गया है जिसमें पूरा डिटेल बताया गया है। तो आपको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, डायरेक्ट उस लिंक पर क्लिक करोगे तो आप उस PDF को डायरेक्ट डाउनलोड कर सकती हैं। यहां पर होम क्रेडिट की तरफ से यह भी कहा गया है कि यहां पर दो चार दिनों में, यानी कुछ ही दिनों में अपडेट कर दिया जाएगा, एप्लीकेशन पर या फिर वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा कि किस माध्यम से आप लोग छूट प्राप्त कर सकती हैं। तो आप लोग कंफर्म हो जाओ कि होम क्रेडिट पर आपको छूट मिलेगा। तीन महीने का जो छूट चल रहा है वो तीन महीने का छूट मिलेगा। अगर हम Kredit Bee के बारे में बात करें तो इसमें अभी फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है, लेकिन ज़्यादा चांसेस यह लग रहा है कि इसमें भी आपको छूट मिल जाएगा। और किस्त के बारे में बात करें तो इक्कीस दिन का टाइम एक्सटेंड कर दिया जाएगा। यदि आप लोग यहां पर उनसे संपर्क करोगे, उनको मैसेज करोगे तो वो जो है इक्कीस दिन का टाइम एक्सटेंड कर देंगे। तो यहाँ पर अब कुल मिलाकर बात यह है कि अब जो है कंपनी के ऊपर है, अगर वो दो महीने या फिर एक महीने या फिर तीन महीने का छूट दे रहे हैं तो वो उनकी बात है। अगर वो दस दिन, बीस दिन या फिर तीस दिन का छूट दे रहे हैं तो भी ये उनके ऊपर है कि वो आपको कितना दिन का छूट दे रहे हैं। फिलहाल हमने आपको इस वीडियो में सारा अपडेट दे दिया है, जो भी अपडेट आया था इसके बारे में हमने अपडेट दे दिया है। तो आप ऐसा मत समझ लेना कि सभी के तरफ से तीन महीने का छूट आप लोगों को मिलेगा, क्योंकि धीरे धीरे करके जो भी कंपनी अभी बची हुई है वो अपने पॉलिसी को देखते हुए पूरा अपने टीम के साथ डिस्कशन करके उसके बाद ही वो फैसला लेती है कि क्या तीन महीने, दो महीने या फिर इक्कीस दिन का ही छूट दिया जाए। उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।